Morning everyone, welcome to Ultimate Academy. आज हम लोग डिस्कस करेंगे मैराथन का टेस्ट नंबर थ्री। यह जो टेस्ट है यह UPPSC AE और यूपीपीएससी लेक्चर को ध्यान में रख के बनाया गया है। तो फ्रेंड, जो भी इस चैनल पर नए कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि आने वाले हर एक लेक्चर का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और हाँ, जो लोग इससे पहले का लेक्चर नहीं देखे हैं उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ जाके आप लोग लेक्चर वन और लेक्चर टू का वीडियो देख सकते हैं। और जो लोग हमसे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ना चाहते हैं उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ जाके आप लोग ULTIMATE ACADEMY के टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। ULTIMATE ACADEMY के टेलीग्राम चैनल पे आपको हर एक वीडियो का पीडीएफ आसानी से अवेलेबल रहेगा। तो फ्रेंड्स चलिए फाइनली आज का लेक्चर शुरू करते हैं। आज का जो पहला क्वेश्चन है, आज का जो पहला क्वेश्चन है question number one, Narora atomic power station is in which state? Narora atomic power station जो है ये कहाँ पड़ता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे उत्तर प्रदेश का important national park, important national park, तो उत्तर प्रदेश का जो इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है जो उसमें पहला जो आता है वो आता है Dudhwa national park, Dudhwa national park. दूसरे की बात करें तो दूसरा आपका हो जाता है Okhla bird sanctuary, Okhla bird sanctuary ये जो है ये आपका नोएडा में पड़ता है। ओखला बर्ड सेंचुरी जो है आपका नोएडा में पड़ता है। तीसरे की बात करें तो वो आता है आपका समसपुर, समसपुर नेशनल पार्क। और चौथे की बात करें तो चौथा जो है आपका हो जाएगा चंद्रप्रभा, चंद्रप्रभा नेशनल पार्क। फाइन, ये चारों के चारों जो है इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं, इसको ध्यान से याद रखिएगा, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two, what is the similarity between Hatkoti, Nichar and Sarahan? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, goddess worship places. Goddess worship places is the correct answer. Fine, now moving to the next question, question number three, what are the forest of maximum rainfall area called? तो मैक्सिमम रेनफॉल एरिया वाला जो फॉरेस्ट है वो क्या कहलाता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, tropical rain forest. Tropical rain forest के बारे में कुछ जान जा, जान लेते हैं। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो कहते हैं, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के सॉरी इक्वेटर के जो करीब जो फॉरेस्ट होगा ना, इक्वेटर के नियर, इक्वेटर के करीब जो फॉरेस्ट होगा उसी को हम लोग ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट कहते हैं। जैसे हम मैप से समझते हैं, मान लिया जाए ये मैप है तो ये मैप्स के बीचों बीच जो जाता है जीरो डिग्री पर, इसको हम लोग इक्वेटर कहते हैं, इक्वेटर। और इक्वेटर से दस डिग्री नॉर्थ, दस डिग्री नॉर्थ और ये दस डिग्री साउथ, ये हुआ दस डिग्री साउथ, इस दोनों के बीच का जो एरिया होता है यही एरिया जो है ट्रॉप ट्रॉपिकल एरिया कहलाता है, ट्रॉपिकल एरिया। और इसके बीच पड़ने वाला जो रेन फॉरेस्ट, रेन फॉरेस्ट है वही आपका कहलाएगा tropical rain forest, tropical rain forest.
फाइन, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 4, what is the name of Nagaland folk dance. तो नागालैंड के फोल्क डांस को क्या कहते हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा युद्ध नृत्य। युद्ध नृत्य इज द करेक्ट आंसर। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5, आर्टिकल 368 is related to. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट। आर्टिकल 368 जो है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से रिलेटेड है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 6, no appeal no वकील नो दलील, these words were related to. No, no appeal no वकील एंड नो दलील, ये जो वर्ड है किससे रिलेटेड है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा रॉलेट, रॉलेट एक्ट। रॉलेट एक्ट की बात करें तो यह 1999 में आया था, 1919 में आया था, 1919 में आया था रॉलेट एक्ट। इसी के कारण जलियांवाला, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ठीक है। इसका जो, अ, किसके कहने पर हुआ था? तो जनरल, जनरल डायर, जनरल डायर के कहने पर यह जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। Fine, now moving to the next question, question number 7, recently the name of Beti Bachao Beti Padhao campaign has been change to. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा लक्ष्मी। बेटी बचाओ बेटी, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को अब कन्वर्ट कर दिया गया है लक्ष्मी में। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 8, merino is species of. Merino किसकी प्रजाति है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सीप। मेरिनो जो है वो सीप की प्रजाति है। Fine, now moving to the next question, question number 9। Question number 9 को देखते हैं। In forty fourth constitutional amendment which right was removed from the fundamental rights. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा right of property. Right of property को फंडामेंटल राइट से हटा दिया गया है। तो इसको कब हटाया गया था? 1978 ईस्वी में हटाया गया था। ये 1978 ईस्वी में चौवालीसवां फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ था, अमेंडमेंट हुआ था, उसी में फंडामेंटल राइट से राइट टू प्रॉपर्टी को हटा दिया गया था, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 10, national cadet corps was stabilise in the year. National cadet corps को कब स्टेबलाइज किया गया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 1948 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है question number 11, which is not an indirect tax. इनमें से कौन इनडायरेक्ट टैक्स नहीं है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इनकम टैक्स। इनकम टैक्स जो है ये आपको डायरेक्ट टैक्स में आता है, डायरेक्ट टैक्स।
डायरेक्ट टैक्स के स्लैब में ये आता है। और बाद बाकी जैसे सेल्स टैक्स की बात करें, प्रोडक्शन टैक्स की बात करें या सर्विस टैक्स, ये तीनों के तीनों आपका इनडायरेक्ट टैक्स में आता है, इनडायरेक्ट टैक्स में, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 12, which Delhi Sultan is, which Delhi Sultan is known for adopting the blood and iron policy. इनमें से दिल्ली का कौन सा सुल्तान है जो कि blood and iron, iron policy को लागू किया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बलबन। बलबन ने, ने ही एडॉप्ट किया था ब्लड एंड आयरन पॉलिसी को। इसके तहत ब्लड एंड आयरन पॉलिसी के तहत जो इनेमी होता है, इने, इनेमीज के साथ क्रूएल, क्रूएल और एंड स्टिक, स्टिक व्यवहार किया जाता था। इसमें shielding of shielding of blood, shielding of blood मतलब, अ, दुश्मन को, को का खून बहाया जाता था, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 13, which was the first capital of ancient Mahajanapada Magadha. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा Rajgir. Rajgir is the correct answer. Rajgir जो था फर्स्ट कैपिटल था एंशियंट महाजनपद मगध का, ठीक है। एंशियंट महाजनपद मगध का जो पहला कैपिटल था वो था राजगीर। मगध में टोटल 16 जनपद थे, महाजनपद थे, 16 महाजनपद थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है question number 14, who was has sorry who has been selected for the Nobel Prize 2020 in the field of chemistry. तो केमिस्ट्री के फील्ड में 2020 में किसे नोबेल प्राइज दिया गया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा Jennifer A Doudna. Jennifer A Doudna को 2020 के लिए केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज दिया गया था। वहीं बात करें 2021 की, तो 2021 में जो, जो नो-, केमिस्ट्री के फील्ड में नोबेल प्राइज दिया गया था वो दिया था बेंजामिन को। किसे दिया गया था? तो बेंजामिन को। बेंजामिन को 2021 में केमिस्ट्री के फील्ड में, केमिस्ट्री के फील्ड में नोबेल प्राइज दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है question number 15, which Mughal ruler stabilise कारखाना फॉर पेंटिंग। तो इनमें से कौन सा मुगल रूलर है जो कि क-, पेंटिंग का कारखाना को स्टेबलाइज किया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जहांगीर। अगला क्वेश्चन देखते हैं question number 16, which one of the following districts of India is the largest in term of geographical area. जो ज्योग्राफिकल एरिया के टर्म में इंडिया का सबसे लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट। जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट जो है यह आपको राजस्थान में पड़ता है।
Fine, now moving to the next question, question number 17. Among the following countries which country has recorded the highest annual gold output in ton in 2019? 2019 में सबसे ज़्यादा गोल्ड का प्रोड्यूसर कौन था? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। यदि बात करें अ-, अभी करंट की भी, तो करंट में भी सबसे ज़्यादा गोल्ड का प्रोड्यूसर चाइना ही है। ये सेकंड की बात करें तो सेकंड में आता है आपका रसिया। थर्ड की बात करें तो थर्ड में आता है ऑस्ट्रेलिया। फोर्थ की बात करते हैं तो यूएसए, और फाइव, फिफ्थ की बात करें तो Canada. Fine, now moving to the next question, question number 18. Which colour is use for showing water on map? What, water map को शो करने के लिए किस कलर का यूज किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए होगा blue colour. Blue colour is the correct answer. Next question है question number 19. Which article gives the list of 29 function to be performed by the Panchayati Raj institution? तो इनमें से कौन सा आर्टिकल जो है हमको पंचायती राज के बारे में बताता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आर्टिकल 243 जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 20. In which year was first Nobel prize awarded? किस ईयर सबसे पहला नोबेल प्राइज दिया गया था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 1901 में। 1901 ईस्वी में सबसे पहले नोबेल प्राइज दिया गया था। नोबेल प्राइज के फाउंडर की बात करें तो अल्फ्रेड, अल्फ्रेड नोबेल, नोबेल इन्होंने ही सबसे पहले नोबेल प्राइज, अ, देने की घोषणा किया था। अल्फ्रेड नोबेल जो था यह एक, एक इंजीनियर था, साइंटिस्ट थे, इन्वेंटर थे, लिटरे-, साहित्यकार थे, लिटरेचर थे, ठीक है। तो 1901 ईस्वी में 5 कैटेगरी में टोटल नोबेल प्राइज दिया जाता था, 5 कैटेगरी में, जिसमें था आपका physics, chemistry, medicine, peace, peace and literature, literature, इन 5 क्षेत्रों में दिया जाता था। और अब अभी जो करंट में 1968 में, 1968 में इकोनॉमिक्स को भी जोड़ दिया गया था, इकोनॉमिक्स को। तो करंट में जो है, करंट, करंट में अभी कितने फील्ड में दिया जाता है? तो 6 कैटेगरी में दिया जाता है। फाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 21. The union cabinet has approved the export of which indigenously developed manufacture missile? तो स्वदेशी मिसाइल, स्वदेशी निर्मित मिसाइल को एक्सपोर्ट करने की मंजूरी जो दिया है यूनियन, यूनियन कैबिनेट ने, वो मिसाइल कौन सा है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, आकाश। आकाश मिसाइल को एक्सपोर्ट करने की मंजूरी के मन-, केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा दे दिया गया है। फाइन, अगला क्वेश्चन है question number 22, which municipal corporation has sign an MOU with UNDP India to create India first social impact bond SIB? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, पिंपरी छिंदवाड़ा म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है question number 23, who has been nominated by the Global Alliance for Vaccines and Immunization GAVI as a board member? इनमें से किसे बोर्ड मेंबर के तौर पर नियुक्त किया गया है? Global Alliance for Vaccines and Immunizations. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, हर्षवर्धन। हर्षवर्धन को बोर्ड मेंबर के रूप में नियुक्त किया गया है Global Alliance for Vaccines and Immunizations GAVI। Fine. अगला क्वेश्चन है question number 24, the cabinet committee on economics affair chaired by prime minister Narendra Modi has approved construction of industrial corridor node in which two state? दो, दो स्टेट के बीच एक कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का, जिसकी मंजूरी कैबिनेट में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में दिया गया है। तो वह दो स्टेट कौन सा है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, आंध्र प्रदेश एंड कर्नाटका। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन है question number 25, the union cabinet has approved an MOU between India and which country on cooperation in peaceful usage of outer space? Outer space के पीसफुल शांतिपूर्ण उपयोग के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो जो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, Bhutan. Bhutan is the correct answer. Fine. तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तो अब तक भी जो भी लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पे हम लोग प्रत्येक दिन एक वीडियो UPPSC AE और UPPSC लेक्चर के लिए लाते हैं। तो आप लोग जो भी अभी तक भी नहीं चैनल को सब्सक्राइब करो, इस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर ही लें। तो ठीक है, फिर मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ। Thank you.